बच्चों आज की कहानी है शेर और भालू को लेकर, आसा है कि तुम लोगों को पसंद आएगी, पसंद आएगी तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करना। श्याम नाम के जंगल में सालों पहले एक शेर रहता था, वह शेर काफी चालाक था, इसे हर एक जानवर से दोस्ती करके उसका फायदा उठाने में खूब मज़ा आता था, शेर सबसे अपना काम करवाने के बाद दूसरों को जरूरत पढ़ने पर पीठ दिखा देता था, जं जंगल में दोस्तों की तलाश में घूमते घूमते बहुत समय बीत गया, लेकिन शेर को कोई नहीं मिला, एक दिन वो जब अपनी गुफ़ा में जा रहा था, तो उसने देखा कि एक बूढ़ा भालू भी उसकी गुफ़ा के पास घर बना कर रह रहा था, उसके मन में हुआ कि इस बार भालू से दोस्ती करके इसका फायदा उठाने में बड़ा मज़ा आएगा, रोज शेर यही सोचता था कि कि किसी तरह भालू से बात हो जाए, दो तीन दिन बीत गए, लेकिन उसे भालू से बात करने का कोई बहाना नहीं मिला, एक दिन उसने देखा कि भालू त बात करते हुए सुना, चिद्धिया भालू से पूछ रही थी, आप इतने बूढे हो गए हो तो अपने लिए खाना कैसे जुटाते हो, भालू ने चिद्धिया को बताया, पहले तो मैं मचली पकड़ कर खा लेता था, लेकिन अब मैं ऐसा नहीं कर पाता, इसका मतलब यह नहीं है कि मैं भूखा रहता हूँ, मैं अब शहद खाता हूँ, उसका स्वाद बहुत अच्छा है, इसके लिए मुझे अंदर घने जंगल में जाना होता है, और मधुमक्खियों से शहद लेकर आना पड़ता है, ये सारी बातें सुनने के बाद शेर के मन में हुआ कि मैंन के तहट शेर भालू के पास गया और कहने लगा, आपने मुझे पहचाना, आप जब जवान थे तो आपने मुझे एक दिन कुछ मचलियाओं तालाब से निकाल कर खिलाई थी, आपने मेरी इस तरह बहुत बार मदद की है, मैं हर बार खो जाता था और आप से ही टकराता था भालू को कुछ याद नहीं आ रहा था, उसने सोचा कि इतने सालों पुरानी बात है, हो सकता है कि कभी इसकी मैंने मदद की हो, भालू सोच ही रहा था कि तब तक शेर ने कहा, अच्छा, मैं चलता हूँ, कभी कोई जरूरत हो, तो मुझे याद करना इतना कहकर शेर अपनी गोफ़ा की ओर चला गया, भालू भी अपने घर चला गया, लेकिन उसके दिमाग में शेर की बातें घूम रही थी, उसने सोचा, चलो, कोई तो है, जिससे बातें कर सकता हूँ अगले दिन शेर ने भालू से बातचीत शुरू करी, इसी तरह शेर धीरे धीरे भालू से दोस्ती करने लगा, एक दिन शेर ने भालू को अपने घर खाने पर बुलाया, इधर भालू खाने का निमंतरन मिलने से बड़ा खुश था, उधर शेर ने सोच लिया था कि किसी त वो एक थाली में खाना लेकर आया, दोनों साथ में खाने के लिए बैठे भालू बुढ़ा था तो वो आराम से खाना शुरू करने लगा तभी शेर ने तेजी से खाना शुरू किया और कुछ ही समय में खाना खत्म कर दिया भालू बहुत निराश हुआ शेर ने कहा, दोस्त मैं ऐसे ही खाना खाता हूँ दुखी मन से भालू वापस अपने घर आ गया अगले दिन चिद्धिया ने भालू से पूछा, क्या हुआ, तुम इतने दुखी क्यों हो भालू ने रात को शेर के घर में हुई सारी बातें बता दी चिद्धिया ने हसते हुए पूछा, तुम्हें नहीं पता शेर कैसा है वो हमेशा सबसे दोस्ती करता है और फिर उनका फायदा उठा कर चला जाता है वो कभी किसी की मदद नहीं करता, अब तुम्हें किसी तरकीब से उसे सबक सिखाना चाहिए इतना कहकर चिद्धिया वहां से उड़ गई, भालू ने भी ठान ली कि वो अब शेर को सबक जरूर सिखाएगा इसी सोच के साथ भालू एक बार फिर शेर की गुफ़ा में गया उसने बिलकुल सामान्य तरीके से उससे बात की उसने शेर को लगने ही नहीं दिया कि उसे रात की बात का बुरा लगा है दोनों बातें करने लगे, बातों ही बातों में शेर ने भालू से पूछा दोस्त, तुम अपना रोज का खाना कहां से लाते हो? भालू ने शेर को शेहद के बारे में बता दिया शेर ने शेहद का नाम सुनते ही कहा दोस्त तुमने तो आज़ा तक मुझे शेहद छकाया ही नहीं ये बात सुनते ही भालू के मन में हुआ कि अब शेर को सबक सिखाने का मौका मिल गया है उसने कहा तुम्हें शेहद खाना है इतनी सी बात तुम रात को मेरे घर खाने पर आ जाना मैं तुम्हें शहद खिला दूँगा शेर बड़ा खुश हुआ वो रात होने का बेताबी से इंतजार करने लगा रात होते ही शेर तेजी से भालू की गुफ़ा की तरफ बढ़ा शेर के आते ही भालू ने उसका स्वागत किया और बैठने के लिए कहा उसके बाद भालू ने अपने घर का दरवाजा बंद कर दिया शेर ने पूछा तुम दरवाजा क्यों बंद कर रहे हो भालू ने कहा अगर शहद की खब़जबू किसी और ने सूंग ली तो वो यहां आ जाएगा इसलिए दरवाजा बंद करना जरूरी है अब भालू ने मधुमक्खी का एक छत्ता लाकर शेर के सामने रख दिया और कहा इसी के अंदर शहद है जैसे ही शेर ने उसके अंदर मुह डाला तो उसे मधुमक्खियों ने काटना शुरू कर दिया उसके पूरे चहरे पर सूजन हो गई शेर जिस और भी भागता मधुमक्खियां उसका उधर पीछा कर दी आखिर में शेर ने भालू से पूछा तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि शहद कैसे खाना है भालू ने तमतमाते हुए जवाब दिया मैं शहद ऐसे ही खाता हूँ शेर समझ गया कि भालू ने उससे बदला लिया है इसलिए वो वहां से चुप-चाप चला गया कहानी से सीख शेर और भालू की कहानी से यह सीख मिलती है कि अगर किसी से मदद लो तो उसकी मदद करने के लिए तैयार भी रहो हम दूसरों के साथ बुरा करेंगे तो हमारे साथ भी बुरा ही होगा क्योंकि कर्म किसी को नहीं छोड़ता